इनकिलाब 1857 से बहुत सी कहानिया जुड़ी हुई है ये कहानिया एक विदेसी खौम के हाथों हमारी कौम की तहजीबी, समाजी, सियासी, जजबादी और जहनी हर तरह के तजर्बों के गिर्द घूमती है जवाहरलाल नहरू ने लिक्का था अंग्रेजों की आमद से पहले भी हमारी गौम को सियासी शिकस्त के तजर्बे से गुजरना पड़ा था मगर ऐसे लोगों के जरीए जो हिंदुस्तान आए तो यहीं के होकर रह गए जिन्होंने हिंदुस्तान को अपना घर बना लिया मगर अंग्रेज कौम यहां रहने के लिए नहीं बलकि एक ब्यौपार करने के लिए आई थी उसके कारोबार में सियासत भी शामिल थी मौलाना मुहम्मद हुसेन आजाद दिल्ली के एक मशूर खराने के फर्द थे उनके वालिद मौलवी मौहम्मद बाकर अंग्रेजों के जबर से आजादी का जंडा बुलंद करने वालों में पहले सहाफी थे जिन्हें शहीद कर दिया गया दुख के अंबार उठाने के नतीजे में आजाद का होश खो बैठना और जिन्दगी के बीस साल दीवानगी में गुजार देना लेकिन आजमाईश की इस जिन्दगी में भी वो उर्दु जबान और उर्दु अदब को माला माल कर गए मौहम्मद हुसेन आजाद ये एक अजीब गरीब कहानी का उन्मान भी हो सकता है मौहम्मद हुसान आजाद एक जीती जागती शक्सित के मालिक थे हमारी अदबी रवायत में उनकी कई हैसिते हैं वो एक बहुत मशूर नसरनिगार इन्शापरदाजी के एदबार से गहर मामूली एदबार रखने वाले हमारी अदबी तारीख के अफ़ली कहना चाहिए लिखने वालों में इसी एक साथ नकाद, शायर, ड्रामा नवीस, इन्शाइया नवीस, गर्जे की कई हैसिते थे उनकी और जिन्होंने उन्नीस्वी सदी का जमाना जो नश्चत-थानिया का जमाना कहलाता है उस जमाने में हिंदोस्तान के में जब एक नए शौर की दागबेल डाली जा रही थी उसे फरोग देने में एक गयर मामूली रोल अदा किया उन्होंने एक कहने को तो एक लंबी उम रुपाई, लेकिन तकरीबन एकीस बरस वो दीवाने रहे अपने एक लिक्चर में उन्होंने कहा था कि जुनू एक तरह से लाजमे शायरी है खुदा हर एक को ये निम्बत नसीब करे अब देखे ये अजीब बात थी, पतानी किस लम्हे में उन्होंने ये बात कही थी कि इस बात का इतलाग उन्ही के अपनी जिन्देगी पर हो गया यानि तकरीबन अपने मौच से 21 बरस पहले उनका दिमाख कहना चाहिए तवाजन गायम नरक सका और उन्होंने दीवानगी के आलम में, उस वक्त भी, लेकिन किताबें लिखी उन्होंने 20-25 किताबें उन्होंने रिसाइल लिखे, ऐसे लिखे हैं जिनकी नसर आज भी शौक से पढ़ी जाती है और जिनके बारे में गवान होता है कि दीवानगी के बावजूद जहां मानी का रब तो नहीं है लेकिन जबान ऐसी लिखती है आजाद में, जो खेर मामूली है उनके एक मुर्रिख, डॉक्टर असनम फर्दुखी का तो ख्याल ये है कि इस तरह की किताबों की ये रिसालों की तादाद मजमूई तोर पर 70 तक पहुँचती है उन्होंने काम भी आजाद पर बहुत किया है आजाद ने अर्दू की पहली रीडरें भी लिखी, बच्चों को पढ़ाने के लिए एक किताब लिखी जिसमें कसस हिंद के नाम से, जिसमें हिंदुस्तान की तारीख को किस्सों में वयान किया एक किताब लिखी अर्दू के रीडरें जिसके इलस्ट्रेशन्स उस जमाने में रोडियाड किपलिंग के वालिद जान किपलिंग ने बनाये थे उन्होंने अर्दू की सबसे मशूर तारीख कहना चाहिए पहली तारीख जो लिखी वो है आबे हयात इसी के सास्दत उनका सफर नामा सेर ईेgartन लिसानियाद पर उनकी किताब एक तरीके से लिसानियाद के लिसानियाद से बहस करती है सुखनदान फारस उनकी इनशायिय नेरंग धियाल उनकी तारीख की कताबें दरबार एकबरी खासतार पर खुशी की बात ये है कि आजाद पर गुफ्तुगू के लिए इस वक्त हमें दो ऐसे अर्दू के दानिश्वर और मौलिम मिल गए हैं जो मौहमसान आजाद की खिद्मात की परतें खोलेंगे और उनके बारे में गुफ्तुगू करेंगे ले एक टो प्रौफसर असलम पर वेज़ बैटे हुए है जो दिली के रहने वाले हैं दिली स्कूल पर जिनकी नजर बहुत से मौझवाद पर हैं लेकिन हास्तौप दिली की रवायत बहुत गहरी नजर लखते हैं और उन्नीसी सदी के नसर पर विसी सदी के नसर पर शाईरी पर जिन्होंने बड़ा काम किया है, असलम पर वेस्ता, आजाज से गेरमामूली दिल्चसपी रखते हैं, इस वक्त वो अर्दू का एक बहुत मशूर जर्णल एडिट कर रहे हैं, अर्दू अदब के नाम से, जो अंजमने तरक्ति अर्दू से शाय होता है, इसके लावा हमा मुहिन अद्दीन जीना बड़े, बड़े नामवर अफसाना निगार, ताबीर के नाम से उनके अफसानों का एक मजमूँआ शाय हो चुका है, और जाहिरिक उन्होंने हमारे जमाने के बहुत से वाकियात पर ऐसी जीती जाकती कहानिया लिग दी है, जहां ये फैसला करना म हासिन पर और उसका एक जाहिजा बड़े खुबसूरती से उन्होंने अपनी किताब में लिया है, असलम भाई, हम बात आप से शुरू करते हैं, आजाद मुझे हमेशा एक दर्द के एहसास के साथ याद आते हैं, यानि बड़े अच्छी शकल सूरत उनकी जो बड़ी पाक आप एहात में शायरों के मरक्य देखिए, तो ये बनता है कैसी कैसी, और उस आदमी ने कैसी आजमाईशां से भरी हुई जिन्दगी गुजारी, उसको कभी अपनी सलाहियां तो के मताबिक उसके शायर निशान नौकरी नहीं मिल सकी, अंग्रेजों ने उसे हमेशा दबा क रखा, जब वो लाहूर गए, पंजाब बुग्ट पर मुलाजम हुए, उननीसी सदी का वो जमाना याद कीजिए, और फिर ये की इन सतवान बातों का फिर उसने घदर के हाथों चो तकलीफ उठाई, उनके बाप, मुली महुत बाकर, दिल्ली के रहने वाले, जो कहना चाह जाफी थे, जिन्हों ने अपनी जान दी, अपनी सहाफ़त की वज़े से, एक उनकी जवान बेटी, जिसका अचानक इत्तकाल हो गया, एक शीरखवार बच्ची छोटी सी, जो घदर के जमाने में, धमाके की आवाज सुन करके, उसकी जान निकल गई, और खुद अखबाल, यानि खुद आजाद ने जिस तरह दीवानगी के आलम में, एकीस बरत गुजारे यहां से पैदल मालुआ चलते हुए, लाहुर जा पहुंचे और कहते हैं, यहां उन्हों ने तालीम हासिल की थी, फूर्टिनम एर इसमें, दिल्ली कॉलेज में, मास्टर राम चंदर के शा पहले हमारा तारुफ हुआ, आजाद की किताब आबेहायात से, और आजाद की तो एक से किताब जो है, वो अपनी जगा बहुत खूब है, लेकिन आजाद की जो आबेहायात है, वो एक ऐसा नक्ष शोड़ती है, एक तो इतनी दिल्चस्प उसकी नसर है, इन्शापरदाज का बेतरी नमूना है, और कई चीजों में उन्होंने पहल की है, यानि अर्दू का सही मानों में वो पहला तसक्रा है, उससे पहले फार्सी में तसक्रा लिखे जाते थे, फार्सी में तसक्रा हमें जिकर शायर का दो चार सतरों में होता था, और कुछ नमूने अशार होता थ इसमें शायर का तन्कीदी महाकमा भी है, उसकी जिन्दगी के हालाद भी है, उसकी शायरी के नमूने भी हैं, और उसके साथ साथ जो आजाद के अपने जो तरजियात थी, उसके हिसाब से उसका महाकमा भी है. कलमी खाके बहुत अंदा हैं, और एक उनके कमाल ये है, कि जिन लोगों के साथ उनको जरा सा कुछ कद है, उनका जिकर इतनी खुबसूरती से, तमाम तारीफें करके, सिर्फ एक जुमला वो बैन करते हैं, और वो जुमला ऐसा होता है, कि उनकी उस तमाम तारीफ पर बारी प करते थे, आजात पहले शक्स हैं जिन्होंने तथक्रे में अपने आब हायात में लिसानी मुबाइश भी उठाए, यानि जबान की अब्तिदा, और उन्होंने पहले यानि उस पतक लिसानियात का कोई शहूर नहीं पदा हुआ था, लिसानियात के कोई इल्म बाकादा हमार लिली वाले जैसे सारी बैठके लाहुर में लिखी है उन्होंने, देखी एक बात आजाद के सिल्से में बहुत तज्जीब औ गरीब, शिबली ने भी दाद दी थी गर्चे जुमला उनका सक्थ हत खुडा, उन्होंने कहा कि वो तहकी का मर्द मैदान नहीं है, लेकिन इध नजीर रहमत मजब के बगार लुकमा नहीं तोड़ सकते, शिबली जो है अगर उनसे आप तारीख को अलग कर दीजे तो कुछ नहीं रह जाते है, नजीर रहमत के यह है, शिबली के यह है, आली के यह है, लेकिन यह कि हमारा किला मौला का हिरो जो है, वो आजाद है, जिसस किसी सहारे के जरूरत नहीं, लैनि खुद अपनी नसर के बल्बूते बल्बूते बल्बूते, इस लिहाद से जवाब अब अर्दोनसर की पूरी रवायत में देखते हैं उनको, तो क्या महसूस करते हैं? आजाद की बुनियादी हैसियत नसर निगार की है और इसी के पहलो पहलो उनकी एक हैसियत नजरिया सास की सी भी है कि जदीद नजम का डॉल जो है वो आजाद ही के साहरे डाला गया था और उनका जो इस जिमन में बहुत मशूर लेक्शर है उसकी हैसियत जदीद नजम के मनशूर की सी है ये दोरी हैसियत आजाद की इन्फिरादियत है जो पहली हैसियत है नसर निगार की तो आजाद से पहले की नसर की अर्दू नसर पर जब अब नसर डालते हैं तो मालूम ये होता है कि या तो फोर्ट विलियम कॉलिज की नसर थी या रजब अलीब एक सरूर की नसर थी और मिर्जा गालिब के खतूत की नसर भी थी ये थी हमारी नसर की रिवायत आजाद के यहां हम ये देखते हैं कि उनकी नसर के डांडे ना तो सरूर से मिलते हैं ना फोर्ट विलियम कॉलिज की नसर से मिलते हैं आजाद ने नसर में अपना एक मुनफरिद असलूब वज़ा किया और ये उनकी इन्फरादियत जो है उन्हें आज तक जिन्दा रखे हुए है हमारे मुखकी ने जिन्होंने आजाद पर काम किया है उन्होंने आजाद के ऐसे पेपर भी देखे हैं जिसमें उन्होंने नसर के एक टुकड़े को लिखने के बाद बीस यों मरतबा काट कर किया है एक लफ्स की जगा दूसरे लफ्स को रखा है गोया उनकी नसर में एक पिसम की सनात कासा तस्वर पाया जाता था तो ये खुब भी उनके यहां देखिए ये जो है ये कि आजाद अतनी नसर पर मेहनत बहुत करते थे यानि मैंने तो ये पढ़ा कहीं कि उनके गते से बन गए हैं लेकिन खुबी ये है कि वही नसर पढ़िये तो पढ़ने में धाई रमादमा और शफाफ मालू होती है एक अजीब बात है कि आजाद के हाँ ख्यालों का जिकर भी जब वो करते हैं तो आजाद के हाँ मजर्द ख्यालात को अब्स्रेक्शन को कॉंक्री बनाने का मजस्दम बनाने का एक रविया बहुत अजीब गरीब मिलता है और जाहरी कि इस लहाद से आप देखें शायद इसलिए उनकी नसर में एक अफ्सानवियत या ड्रामाईयत अपने आप पैदा हो गई है कुछ चीश सिलस्रे में आप फरमाएं आप मुझे तो पढ़ते हैं खास्तों पर आप एहायत की तो लगता है हमारे जमाने की नसर है यानि उस नसर में हमें कहीं कोई अजनभी पन लगता ही नहीं नहीं लफजों का इस्तेमाल जूमलों की साखत ये तमाम चीज़ें तो इतनी मजी मजाई पहले से जो जबान आगे जैसी बननी चाहिए थी वो आब हायात में उन्होंने पहले ही बना के रख दी ये बड़ा कमाल है और मुझे तो ये हैरत है कि ये नमूने तकलीद क्यों नहीं बनाई उसलूम देखे जतनी इन्फराजियत उनके नसरमिगार के तोर पर है शायरी उन्होंने जो की वो मुझे फीकी आजाद ने अपना पहला लिक्चर दिया अंजमन पंजाब के मनाजमे में जहां से एक मुझारों की एक नई रवायत शुरू होती है मुझावात दे करके शेर कहे जाते हैं नजम और कलाम मुझा के बाद में ख्यालात और वहां से शायरी का एक नया तसवर सामने आता है आ आजाद ने ये कहा था कि साब इस सब्सक्राइब तो आलातरीन ख्यालात के खजाने जो हैं वो तो अंग्रेजी संदूकों में बंद हैं और उनकी चाबियां अंग्रेजी दानों के पास हैं यानि मगरिब को हम जतना समझने कि कोई कभी कभी ये भी एहसास होता है कि आजा का मकसد हाकिम और रियाया के दर्मियान रिष्टे ममानसत को तर्की देना है यानि अंग्रेजों की खुलामी के लिए हमारे जहन को त pequeño करना है तो इस जबर का शिकार आजाद भी हुए है इस जबर का शिकार मौलाना हाली भी हुए जया दोनों के हाँ आजाद के हाँ आभ- फीकी सीठी, मौलाना हाली ने खुद जो शायरी की है, ऐसी खजलें सुनी ने थी हाली, ये निकाली कहां से तुमने ब्यास, लेकिन वो खजलें जा आप पढ़िये तो हाली कि वो खजलें जो रवायती अंदास की हैं, उनके सामने नहीं ठेहरते हैं, तो आप ये बताएं मौ असरबाद की शायरी को पढ़ता है, देखिए, मेरे नजदीक आज़ाद गालबन हमारे पहले अधीब हैं, जिसकी तखलीकी सरगर्मी का आखाज 27-28 बरस के बाद होता है, दिल्ली के जमाने में आज़ाद की कोई तहरीर हमारे सामने नहीं है, तो 1857 के बाद अंग्रेज की इस तहे काम हो चुकने के बाद, अगर किसी ने किसी की तखलीकी सलाहियतें अपने बरविकार लाई जा रही हैं, तो ये आज़ाद हैं, शायरी का जो मेयार इन्होंने पेश किया, वो जाहरी कि हमारी रवायत के मताबिक नहीं था, और इसलिए वो शायरी जो की गई इसला कि एक हमें वो दवा पिलाई जा रही ही, जो बहुत कहना चाहिए करवी हो, जो हमारी सहत को खराब करेगी बजाए हमें उसे दुरस करने के, तो मेरे देख ख्याल है, इसमें एक बात और ये निकलती है, कि अन्जमन पंजाब की जो इमारत थी, उसमें ये सारे फंक्शन हो रही थी, और उसका अन्जमन पंजाब की जो दूसरी कार गोजारी हैं ती लिसानी, उससे अतना गहरा तालुक नहीं है, इसका सीधा सीधा तालुक, आजाद के अपने मतलब यह है, कि नजम में दल्चस्पी और नजमगोई में, अपने मजमुए के उन्वान के साथ उन्ह हो ने उपरी यह लिखा है कि मजमुए नजम आजाद जो हर तरह की drosख आजाद आजाद है जी जी तो वह नजमे धर अंजम है पंजब के नाम, मेरे खाल से हम सर नहीं कर सकते, वो बैलकुर एक नजम की डवलप्मेंट की अलग तहरीक है, अच्छा वो नजम उस दमाने में, देखि उस्ते पहले तो नजम की रिवायस सेवाई नजीर अकबर अबादी को और कई मिलती हैं, उसके बाद यहाती है, नजीर मदामین भी आनी चाहिएं ये तमाम चीज़े आनी चाहिएं और फिर ये कि जो मुक्तलिफ जो जॉनर्स हैं शाहरी के उनका डिविलप्मेंट हो वो तमाम चीज़ों का वहा हुआ मसनरी का हुआ और दूसरी तमाम चीज़ों का हुआ तो इस एद्बार से मेरे खाल ये है कि जो नजमें यहां कही गई है उन्होंने नजम की तहरी को हमारी एक गुवत तो बखशी है और नजम गोई का कि एक रिवायत वहीं से निकली और चली है वरना शायद नजम इतने जल्दी तरकी न करती तो ये एक सीक्वेंस यूं बनके चलाता है और मैंने काला है इसका जो सरच्षमा जो है वो नजमें आज़ाद की तहरी के इस सिलस्ले में मैं चाहता है यह हूं कि आप कुछ फरमाएं मेरा मारूदा यह है शमी उहांफिस हाब कि यह जो नजमें आज़ाद जिसे हम कह रहे हैं नई नजम यह बहरहाल कलोनिय आज़ने का हिस्सा थी और सेक्रेटरी का लेटर है जिसे कोट किया है मौमद साजिक साब ने अपने प्यजडी ठेसिस में भी और बाद में अंग्रेजी में जो नोंने हिस्ट्रिया फुर्दू लिटरेचर लिखी के सेक्रेटरी साब ने सरिष्टे इतालियम करड़नल हल इसको खत लिखा किसाब ये वहियात किस्म की शायरी जो है हिंदुस्तान में पाई जाती है और ये हमाले दरसी किताबों के काम नहीं आएगी आप एक गालिप का नाम लिया दो एक और शायरों का नाम लिया इनके यहां कुछ मतलब की शायरी निकले तो देख लीजिए वर इस गौवर्मेंट के सेक्रेटरी के इस खत को अमली जामा पहनाने के लिए जो एक गदम उठाए गए उनमें एक तो वो था कि सोसाइटी कायम की गई और दूसरे आजाद को ये जिमा सूपा गया कि अब अद्बी सते पर इस शेरी मिजाज को बदलने का काम आपको करना है देखे शेरी मिजाज को बदलने के सुसीन गदा कلام होता है जिस किताब का सबसे ज़्यादा कहना चाहिए बड़ा रोल रहा हो मकदम शेरो शेरी है मकदम शेरुश है ने कहना चाहिए हमारे तारीख महर बदल दिया रुख बदल दिया उसमें हाली ने इस बात पर जोर दिया कि साब शेर की खूबी क्या होती है असलियत सादगी और जोश उस सिंपल सेंस्वर संस्पेशनेट अंग्रेजी के इन अलफाज का तरजमा उनों ने किया था शाइरी की खूबी क्या होती है? मुशाहिडा कायनाथ तफ़फ से और तख्यूल यानि इमेजिनेशन और लफजों की च्छानबीन और कायनाथ का मुशाहिए यानि मुशाहिदा पिर उनों ने ये कहा कि साब शाइरी से दुन्या में बड़े-बड़े काम लिये जा सकते हैं इस तरीके से सोचने का एक सोचने की एक रवायत हमारे यहां शुरू हुई उस वक्त और जाहरे कि उसके नतीजे में हमारे अरद्धियमल भी इसलिए कि हिंदोस्तानी मिज़ाद उसका तसवर हकीकत अलग था। उसके हां इमेजिनेशन के तसवर अलग था। तश्बी और इ मौदू देकर नजम कहलवाने का जुम हमारे यहां तो घजल में होता था कि हायत ताय करती थी उसकी फनी इकाई अता करने का काम सिन्फ को हायत करती थी और मौदू बदलता रहता था हर शेयर में यहां मौदू ताय करके जब उन्होंने कहा कि आप शेयर कहिए तो मौदू भी रखे देखिए हुब वतन है मनाजर रह्म और इनसाफ है उम्मीद है वगरा थीम से आप डिस्क्स करेंगे तो उससे एक बैस शुरू होगी अब बेवा है चुपकी दाद है इन नजमों को आप क्या कहें बरका रूत है ये तमाम लजबे जो है इनको आप क्या कहेंगे य पिर एक आखरी बात जो सिलस्रे में चाहता हूँ कि एक दो जम्ले आप जरू फरमाएं वो यह है कि हमारी रवायती असनाफ मरसिया खसीदा मस्नवी और घजल उसमें उन्हों ने हर हाली ने मुकदमे शुरू शायर में सबका बहुत सक्ती से जायजा लिया है शेर के बारे में उन्होंने कहा कि शायरी की एक अदार उमदार तीन बातों पर है तक्यूल मुशायदे काइनात और तफहुस्ते अलफाज लफजों की चानवीन लेकिन जाती जहां हुई सबसे अदा असनमाई वो यह हुई कि मकदमे शुरू शायरी में हमारे रवायती तसवरात रवा वायती असनाफ से मुराद मरसिया है, खसीदा है, घजल है, इसके जो महासिल जो खूबियां थी, उसको उन्होंने न सिर्फ यह कि उसको नजल अंदाज किया, कहीं कहीं तो ऐसा लगता है कि बहुत सक्त तनकीद उनकी ज्यादा हो गई है, और उन्होंने जो सिन्फ सबसे अलग शक्सियत हैं थी, लेकिन एक ही एहद की ज़रूरतों की तकमील दोनों करना चाहते थे, और दोनों में एक तालुक यह पाया हो गया, कि दोनों एक ही जगा मुलाजिम थे, लाहोर में दोनों का क्याम था, और सञ्चीप आलें से दोनों तालुक रखते थे, और जाहि के हाँ भी हाली के हाँ दोनों के हाँ आपको दिखाई देता है और मेरे समझ में तो यही बात आती है और जाहर है कि मैं समझता हूं कि हाली के हाँ और आजाद के हाँ दोनों के हाँ यह बात थी कि उनका दिल कुछ कह रहा था दिल और दिमाग की इस कश्मकश में दोनों पर गुजरी उसकी दास्तान बहुत तूलानी है सबकर जिक्रम नहीं कर सकते यहां जाज़ा लेना मुश्किल है लेकिन एक बात यह कही जा सकती है कि अपनी तमाम परिशानियों मसायल के बावजूद आजाद ने और इसी किसासाथ हाली ने भी जो खिद्मात अंजाम दी हमारी अदबी रουायत की, अदबी तारीक को बनाने में, अदबी तनकीद की रुआत कायम करने में, शायरी को एक नया रुख देने में, इन शायया को एक नया एत्बार बक्षने में, वो बहुत गयर मामूली है. और आजात तो अपने असलूप कि बिना पर उनकी हां जो डूराम को हमारे लिए एक बहुत दिल्चस्प मौजू बना दिया है वो जाहरे कि अर्दू जबान वदब के ऐसे मौसिनों में हैं जिनके कारणामों का हमेशा रहती दुनिया तक इतराफ किया जाता रहेगा बहराल आप दुनों का बहुत बहुत शुक्रिया कि वहाँ ही लोहे को काटता है माराज दूर दर्शन